कुछ का गूगल हारमोनिया लगवले बा।
नमस्कार, मैं Pintu Singh Yadav आप सभी का स्वागत करते हैं NewsLIVE में। दोस्तों, राष्ट्रपति चुनाव से पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta Banerjee विपक्ष को एकजुट करने के लिए काफी प्रयास कर रही थी। हालांकि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव में ये प्रयास सार्थक नहीं नजर आया। अब नीतीश कुमार भी विपक्ष को एकजुट करने के प्रयास शुरू कर दिए हैं और इसी बीच Mamta Banerjee ने कहा है कि दो हज़ार चौबीस का खेल बंगाल से शुरू होगा। उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन, Akhilesh Yadav, नीतीश कुमार और मैं और बाकी दोस्त जब इकट्ठा हो जाएंगे तो देखते हैं कि भाजपा कैसे सरकार बनाएगी। भाजपा सरकार की कोई जरूरत देश में नहीं है, अकेले रह जाएगी कांग्रेस। कांग्रेस पार्टी ने अपने संगठन को मजबूत करने के लिए भारत जोड़ो यात्रा शुरू की है। खास बात यह है कि यह यात्रा केवल कांग्रेस की है, इसमें दूसरी पार्टियों का कोई सहभागिता नहीं है। उधर ध्यान देने वाली बात यह भी है कि Mamta Banerjee ने अखिलेश और नीतीश कुमार का तो नाम ले लिया, लेकिन कांग्रेस का नाम नहीं लिया। ऐसे में क्या यह इस बात का संकेत है कि दो हज़ार चौबीस में कांग्रेस अकेली रह जाएगी? कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा किया था कि बिना कांग्रेस के विपक्ष एक नहीं हो सकता है। कांग्रेस सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी है। ऐसे में जाहिर की बात है कि पार्टी अपना वर्चस्व चाहती है। हाल ही में नीतीश कुमार ने भी राहुल गांधी से मुलाकात किया था। अगुवाई करना चाहती है Mamta Banerjee. Mamta Banerjee पहले भी विपक्ष को एकजुट करके आगे चलने का प्रयास कर चुकी हैं। उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और एन सी पी नेता शरद पवार से भी मुलाकात की थी। अब नीतीश कुमार ने शरद पवार से भेंट किया है। इस मुलाकात के बाद नीतीश कुमार ने बड़ी बात यह कही। उन्होंने कहा कि वह तीसरा फ्रंट नहीं बल्कि मेन फ्रंट बनाना चाहते हैं। उन्होंने यह भी कहा कि मैं प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहता, केवल विपक्ष को एकजुट करना चाहता हूं। ऐसे में विपक्ष का चेहरा कौन होगा, यह सवाल अब भी बना हुआ है। हालांकि इस श्रृंखला में नीतीश कुमार, Mamta Banerjee और चंद्रशेखर राव के भी नाम लिए जा रहे हैं। क्या अरविंद केजरीवाल का रुख क्या है? अरविंद केजरीवाल भाजपा के खिलाफ जमकर बयानबाजी कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी की भाजपा से खूब तकरार चल रही है। उधर उन्होंने भाजपा के गढ़ गुजरात में भी ताल ठोक दिया है। भाजपा से जमकर टकराव करने के बाद भी वो विपक्ष के साथ नहीं दिखाई देते हैं। Mamta Banerjee ने भी अपने बयान में केजरीवाल का जिक्र नहीं किया। आम आदमी पार्टी अभी पूरा ध्यान गुजरात चुनाव पर लगाना चाहती है, क्योंकि वो जानती है कि इस चुनाव के बाद ही दो हज़ार चौबीस का माहौल बनेगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या विपक्ष एकजुट हो पाता है और विपक्ष जब एकजुट हो पाएगा तो पी एम मोदी को मात देगा या नहीं, ये बेहद देखना दिलचस्प होने वाला है। खैर, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताइए। धन्यवाद।